चुनाव में अक्सर दिगज नेता दो जगे से अपनी किसमत आजमाते हैं यहां तक कि साल 2014 के लोगसभा चुनाव में खुद पीम मोदी ने दो जगे से चुनाव लड़ा था लेकिन दो सीटों से चुनाव लड़ने का मसला ना सिर्फ संसत तक सीमित है बलकि ये सुप्रिम क कराई गई है यहां तक कि चुनाव आयोग में भी ये मामला पहुंचा लेकिन इसे लेकर कोई फैसला नहीं आ सका वहीं अब इस मामले को लेकर सुप्रिम कोर्ट में भी सुनवाई हुई जहां कोर्ट ने इजजन हितियाचिका को खारिच कर दिया सीजी आई डीवाई चंदरचूर ने कहा कि ये विधाई नीती का मसला है वहीं आचिका करता की वकील ने कहा कि ये इसलिए गलत है क्योंकि जिस सीट को छोड़ा जाता है वहाँ पर दुबारा चुनाव होता है और वोटर को दुबारा आना पड़ता है या अनुछेद 19 का अलंगन है दक्षिल पूर्व एशिया समिट जादा तर देशों में इस्थापित लोकतंत्र में सिर्फ एक सीट से चुनाव लड़ने का प्रावधान है इस पर सीजी आई ने कहा कि चुनाव लड़ने वाला पहले से कहा जानता है कि दोनों सीटों पर जीत हासिल करेगा य कोट ने केंद्र और चुनाव आयोग याचिका करतया के पक्ष पर गोर करने के बाद ये ने लिया कि ये एक विधाई नीती का मुद्दा है लोकतांत्रिक चुनावी प्रकरिया में संसद इस पर विकल्प दे सकता है संसद ही इस पर कदम बढ़ा सकता है या अदालत ऐसे म कोई हस्तक शेप नहीं करेगी याचिका का हम निप्टारा करते हैं अब कोट ने इस मसले पर अपने कदम पीछे खीच लिये हैं लेकिन चुनाव आयोग जरूर सकत है चुनाव आयोग ने पहले शीर्श अदालत में दायर एक हलफ नामे में चुनाव सुधारों पर अपने की सकतनाव करते हैं और झालत में शैकर और अचयोग येज़ हैं अलिए इसम都ब से अपने क्यूं करते हम weldशी कोई हैं पर अचल कि सकते हैं leads कोई ने की सब्टी कोई वारत अभी हैं आपने करेगे हैं जिये हैं बाहें एक हम कॉले की सुबकती केता है